Hello everyone, welcome back to online exam. तो कैसे आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तंदुरुस्त होंगे, मस्त होंगे। मेरी तरफ से आप सभी को प्यारा भरा नमस्कार। हाजिर हैं आप सभी के सामने एक और वीडियो लेके, एक और प्रैक्टिस सेशन के साथ, जिसमें हम PATWARI से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और जैसा मैं पहले भी कहता आ रहा हूं कि ये सिर्फ PATWARI के लिए ही वैलिड नहीं होगा, क्योंकि पुलिस के लिए भी या फिर बाकी exam के लिए भी ये वैलिड हो सकता है, क्योंकि इसमें जो सिलेबस रहता है, जैसे परसेंटेज होगी, रेशियो होगी, मेंसुरेशन, सिंप्लीफिकेशन, आपका बोट स्ट्रीम, वैसे अलग अलग टाइप के क्वेश्चन सारे रिलेटेड होते हैं, तो सभी के लिए बेनिफिशियल रहेगी ये। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं बता दूं, हमने पहले एक और वीडियो बनाई है जिसमें हमने टेन क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे, ये हमारा ग्यारह क्वेश्चन होने वाला है। अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं की है तो आप इस वीडियो के बाद उस वीडियो को चेकआउट ज़रूर करें। तो हमारा जो क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कहता है हमारा पहला कि the population of a town increases by four percent every week. If the present population of the city is three thirty seven thousand five hundred, then what will be the population after two years? यानी कि एक नगर की जनसंख्या में प्रति वर्ष चार प्रतिशत की वृद्धि होती है। यदि नगर की वर्तमान जो जनसंख्या है वो दे दी गई है तो दो वर्षों के पश्चात जनसंख्या कितनी होगी? तो अपने आप में ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इसलिए कहलाता है क्योंकि कई बार बोला होगा चलिए जी एक साल के लिए वो चार परसेंट होगी तो दो साल के लिए आठ परसेंट हो जाएगा, तो आठ परसेंट करके वो इसका इजी से आंसर निकालेंगे, प्लस करेंगे उसमें और आगे हो जाएंगे, लेकिन वो गलत हो जाएगा एक तरीके से। देखते हैं हम कैसे होता है। तो चलिए जी करते हैं कि हमें बोला है कि जो प्रेजेंट एज है, सॉरी प्रेजेंट जो पॉपुलेशन है किसी विलेज की, वो हमें बता दी गई थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। हमें बोला है कि वो इंक्रीज हो रही है हर ईयर, यानी कि इंक्रीज पर ईयर वो हो रही है कितनी, फोर परसेंट। तो सबसे पहले फोर परसेंट निकालेंगे इसका, तो देखेंगे four percent of thirty seven thousand five hundred क्या निकलता है। फोर डिवाइड बाई हंड्रेड करेंगे, multiply three seven five double zero, दो जीरो से दो जीरो कटेंगे, ये आगे हमारे पास four multiply three hundred seventy five. जब इसको करेंगे पाँच चौके बीस, के सात चौके अट्ठाईस, उनतीस, तीस, तीन, चार तीन बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह सौ आ गया। तो जो पहले फर्स्ट ईयर के बाद, फर्स्ट ईयर के बाद जो पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी three seven five double zero, उसमें कितने प्लस कर देंगे हम, पंद्रह सौ प्लस कर देंगे, जीरो जीरो पाँच दस सात एक आठ एक नौ और कितनी, आ, कितनी थ्री थर्टी नाइन थाउज़ेंड सॉरी ये कितनी है? थर्टी नाइन थाउज़ेंड हो जाएगी पहले साल के बाद। अब जो दूसरा साल फोर परसेंट करेंगे वो हम thirty seven thousand five hundred का नहीं करेंगे, वो किसके करेंगे हम? थर्टी नाइन थाउज़ेंड का, तो वो आ जाएगा four percent of thirty nine thousand, क्या आ जाएगा? Four divide by hundred multiply three nine double zero zero, इसका चार परसेंट बढ़ेगा तो दो जीरो से दो जीरो कटेगी, three nine zero multiply by four कितना आ जाएगा? वन फाइव सिक्स ज़ीरो। वो इसमें ऐड करेंगे, इसमें ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा three nine zero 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 plus one five six zero, जब प्लस करेंगे ज़ीरो सिक्स फाइव ज़ीरो और four, four zero five six zero, four zero five six zero option number कौन सा? ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप ऐसा मानते कि एक साल में चलो चार परसेंट बढ़ रही है, दो साल में आठ परसेंट करेंगे तो आठ डिवाइड बाई हंड्रेड करेंगे, multiply three seven five double zero करेंगे तो जीरो से दो जीरो कटेंगे, three seven five multiply eight करेंगे, जो वैल्यू आएगी उसको अगर आप इसमें प्लस करेंगे तो थोड़ा से वेरी करेगा आपका क्वेश्चन, जो कि गलत कहलाएगा। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन नहीं करने का, सही वैल्यू जो आई वो इस तरीके से करेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे तो बोला है कि one fifth of the number is nineteen, what is what will be the forty two percent of this number. यानी कि एक संख्या का पांचवा भाग उन्नीस है तो इस संख्या का बतालीस प्रतिशत कितना होगा। तो ऑप्शन दिए ए बी सी डी। तो अगर आपको क्वेश्चन आता तो आप पहले तो वीडियो को पॉज कर लें और सॉल्व करने की कोशिश करें, जैसा कि मैं अपने स्टूडेंट्स को हर बार कहता हूं, अगर आपको आता है तो आप सॉल्व करें, बाकी नहीं आता तो हम तो करवा ही देंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने वीडियो पॉज करी होगी, इसका सॉल्यूशन निकाला होगा। तो हमें बोला है one fifth of the number is, मतलब कोई हमारे पास नंबर है अगर उसका हम वन फिफ्थ करेंगे यानी कि एक्स बाई फाइव करेंगे तो वो हमारे पास कितना आ जाएगा, नाइनटीन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, नाइनटीन। तो इससे हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। एक्स के साथ ये यहाँ पर हमारे पास डिवाइड हो रहा है, उस साइड जाके मल्टीप्लाई कहलाएगा, तो एक्स कितना आ जाएगा, नाइनटीन मल्टीप्लाई फाइव, जो कि हमारे पास कितना आ जाएगा, नाइन्टी फाइव आ जाएगा। अब बोले but will be the forty two percent of this number, ninety five आ गया उसका forty two percent, forty two percent of ninety five हमसे पूछा है तो कर लेंगे, forty two divide by hundred multiply ninety five करेंगे, इसका करेंगे तो ये हमारे पास अगर काटेंगे तो 39.9 हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, जो कौन सा option number B correct answer हो जाएगा। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को करेंगे। इजी क्वेश्चन था, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अब हमें बोला है कि इफ द सेलिंग प्राइस जो है वो छोटा है कॉस्ट प्राइस से, सेलिंग प्राइस यानी बिक्राई मूल्य हमारे पास छोटा है कॉस्ट प्राइस से, तो एसपी माइनस सीपी किसके बराबर होगा? वो लाभ होगा, हानि होगा, ना ही लाभ होगा ना हानि होगा, ये होगा। तो सेलिंग प्राइस छोटा है, मान लीजिए सेलिंग प्राइस की वैल्यू पांच ले ली, कॉस्ट प्राइस ज्यादा ले ली, दस ले लेते हैं, तो selling price minus cost price यानी कि हमारे पास क्या आ गई, five minus ten, value minus five है, माइनस में चलेगी तो हमारे पास ऑब्वियसली लॉस होगा, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा हानि होगी, ऑप्शन नंबर ए इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। मान लीजिए हमने कम में खरीदा होता, हमने कम में खरीदा होता और ज्यादा में बेच दिया गया होता तो हमारे पास क्या वैल्यू आई। हमें क्या बोला यहाँ पर, फिर से एक बार देखते हैं, the selling price SP जो हमारे पास कम है और कॉस्ट प्राइस हमने ज्यादा का खरीदा था, मान लिया हमने सौ की कोई चीज खरीद ली और पचास में बेच दी, तो हमारे पास selling price minus cost price, अब सेलिंग प्राइस ये आएगा, कॉस्ट प्राइस ये आएगा, तो हमेशा हमें लॉस ही होगा। अगर हमें ऐसा पूछा होगा कि देन हमें लॉस होगा कि प्रॉफिट होगा, तो हमें लॉस ही होगा। अगर हम ज़्यादा में खरीदते, मान लीजिए हमने पचास में खरीद दी और फिर हमने सौ में बेच दी, तो हमें प्रॉफिट होगा। कितने का प्रॉफिट हुआ, टेन का प्रॉफिट हुआ। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे। प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, कई इसमें हो सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को करने के भी दो तीन तरीके हैं। क्वेश्चन कहता है कि Amit runs hundred metre in twenty seven second and Chaman covers the same distance. अब डिस्टेंस हमारे पास सेम है इन थर्टी सेकेंड, मतलब इसने जो अमित था उसने सौ मीटर जो है वो पार किया कितना, ट्वेंटी सेवन सेकेंड, और जो हमारे पास चमन जी थे उन्होंने सौ मीटर ही पार किया, लेकिन उनको थोड़ा ज्यादा समय लग गया, तीन सेकंड ज्यादा लग गए उनको कवर कर। तो हाउ मैनी मीटर्स, मीटर्स में बात, डिस्टेंस में बात की है कि इसने जो ये तीन सेकंड ज्यादा लगाए, मतलब इसने जो तीन सेकंड ज्यादा लगाए और इतने तीन सेकंड कम लगाए, तो अगर ये सताईस सेकंड पर होता तो उसके बीच में कितना डिफरेंस होता, हमसे ये पूछा गया है। तो हमने ये लग गया पता। तो अगर हम स्पीड, पहले तो स्पीड से करके देख लेते हैं कि स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अमित की स्पीड वैसे आगे वेरी कर नहीं करेगी ये, तो अगर इसको करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा अमित की स्पीड थ्री पॉइंट सेवन जीरो। उसी तरह चमन की स्पीड अगर करेंगे तो चमन की स्पीड आ जाएगी, डिस्टेंस कितना था हंड्रेड ही था, लेकिन उसे टाइम लगा थर्टी सेकंड, इससे काटेंगे टेन अपॉन थ्री आ जाएगा हमारे पास थ्री पॉइंट थ्री थ्री, ये हमारे पास आ जाएगा। तो सीधा सा है कि डिस्टेंस जो था जो अमित ने ट्रैवल किया, अमित ने ट्रैवल किया 27 सेकंड में 27 सेकंड में वो आ जाएगा हमारे पास 100 मीटर। तो इसको करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। चमन की बात हमसे पूछा गया है तो distance covered by Chaman in 27 second 27 second अगर हम करेंगे तो उसको 3.33 को मल्टीप्लाई करेंगे 27 से, ये आ जाएगी वैल्यू कोई एटलीस्ट 89.91 जो होती 90 के बराबर। तो ये सताईस सेकंड में 100 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ये सताईस सेकंड में 90 का डिस्टेंस। तो हमसे पूछा कि अमित और चमन के बीच में कितने मीटर का, अब 100 में से 90 माइनस किए तो option number B, option number B इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक और तरीके से कर सकते हैं कि अगर हम चमन की बात करेंगे तो 100 इंटू, चलिए और छोड़िए वो ज़्यादा अगर डीप में चला जाएगा, आप बेसिक ट्रेडिशनल मेथड रखेंगे तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। डिस्टेंस और टाइम और स्पीड से रिलेटेड ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन भी काफी इजी क्वेश्चन होने वाला है। क्वेश्चन कहता है कि if the diameter of a circle is 14 centimetre then the circumference of the circle will be, अगर यदि एक वृत्त का व्यास इतना है तो उस वृत्त की परिधि कितनी होगी। तो सर्कल से रिलेटेड है, मेंसुरेशन का ये क्वेश्चन है। हमारे पास डायमीटर दिया गया है 14 सेंटीमीटर, तो हमारे पास जो रेडियस होता है 14 डिवाइड बाई 2 डायमीटर का आधा वो आ गया 7 सेंटीमीटर। तो हम सर्कमफ्रेंस पूछा है तो एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर और सर्कमफ्रेंस का होता है टू पाई आर, जिसमें पाई की वैल्यू होती है twenty two divide by seven. Put करेंगे क्वेश्चन में आर की वैल्यू, पाई की वैल्यू आ जाएगी two multiply twenty two divide by seven into R, R की वैल्यू सेवन, सात से सात कटेगा, फोर्टी फोर आंसर आ जाएगा, forty four option number C. Easy question था, ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो एवरेज से रिलेटेड हमारे पास अगला क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन कहता है कि if the average of five seven dash दिया है nine thirteen is ten, what will be the value of dash. Dash हमने एक्स मान लेते हैं हमेशा, पांच सात एक्स नौ और तेरह की जो औसत है वो दस है, तो एक्स का मूल्य कितना होगा। बेसिकली ये बोला है तो मीन होता है या एवरेज होता है five plus seven plus x plus nine plus thirteen divide by कितनी संख्या है हमारे पास, एक दो तीन चार पाँच, पांच संख्या, पांच से डिवाइड करेंगे इंटू इज इक्वल टू कितना हमारे पास टेन दिया है, तो हमारे पास x की वैल्यू, अगर हमारे पास इक्वेशन बन गई तो आप इजीली क्वेश्चन कर पाएंगे। जब हम प्लस करेंगे इन सभी को पाँच सात नौ और तेरह, ये कितना आ जाएगा हमारे पास चौंतीस plus x divide by five की वैल्यू हमारे पास टेन आ जाएगी। आगे सॉल्व करेंगे तो हम ये डिवाइड है यहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो थर्टी फोर प्लस एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन मल्टीप्लाई फाइव हमारे पास आ जाएगी। जब करेंगे इसको तो 34 प्लस एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 50, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 50 माइनस थर्टी फोर, ये आ जाएगा हमारे पास एक्स की वैल्यू 16। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। इजी था ये भी क्वेश्चन, ज़्यादा हार्ड नहीं था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन कहता है, ये तो नवोदय के बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया, ये उस तरीके में आता है, सिक्स्थ का क्वेश्चन है ये बेसिकली कि the difference between maximum number of four digit, तो सबसे बड़ी चार अंकीय आपने संख्या बतानी है, तो सबसे बड़ी एक दो तीन चार, चार में ये होता है। और अगर हमसे छोटा पूछा होता कि मान ले छोटा पूछा है सबसे दो अंकी है तो ये हो जाती, तीन अंकी ये हो जाती, चार अंकी ये हो जाती, तो हमसे वो पूछा गया, तो तीन पूछा है तो तीन ले लेंगे, एक दो, सौ से पीछे अगर जाएंगे तो निन्यानवे हो जाता है, वो थ्री डिजिट नहीं रह जाता, टू डिजिट होता है। तो उसमें डिफरेंस पूछा है यानी माइनस पूछा है, नौ में से जीरो गया नाइन, नाइन में से जीरो गया नाइन, नाइन में से वन गए एट और नाइन में से nine, nine eight nine nine, nine eight nine nine. Option number कौन सा? ऑप्शन नंबर ए इसमें correct, nine eight nine nine option number one correct answer हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरीके से है, आप क्वेश्चन को वीडियो को पॉज करें और इसका आंसर निकालने की कोशिश करें। आज के लिए होमवर्क आपके पास ये होने वाला है। अगले क्वेश्चन की अगर तरफ बढ़े अगर हम, तो हमारे पास नाइनटीन्थ क्वेश्चन है कि if 0.5 is divided by 0.01 then the result, कि हमारे पास 0.5 जो है is divided by, किससे डिवाइड हुआ है 0.01 से, तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा। तो 0.5 को हम लिख सकते हैं फाइव अपॉन टेन और नीचे वन है और ये हंड्रेड ऊपर चला जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगी, फिफ्टी डिवाइड बाई वन हमारे पास आ जाएगा, फिफ्टी डिवाइड बाई वन ही आएगा। हाँ जी, हमारे पास क्या आ जाएगा fifty divide by one, option number कौन सा आपका ये हो जाएगा। If 0.5 is divided by, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगर हमारे पास ऐसा बोला होता है कि if 0.01 is divided by 0.5, तो बोला होता है 0.01 is divided by 0.5, तो क्या आ जाता है one upon hundred multiply ten upon five, ये से ये कटदा तो वन अपॉन फिफ्टी आ जाता, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाता। लेकिन हमें क्या बोल रहा है कि 0.5 जो है वो डिवाइड हो रहा है 0.01 से, तो इस तरीके से करेंगे ऑप्शन, ऑप्शन नंबर हमारा ठीक हो जाएगा। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से होने वाला है। हमारा क्वेश्चन कहता है कि if some oranges are bought at five पर टेन ऑरेंजेस, क्या बोला है हमारे पास सम ऑरेंजेस मतलब टेन ऑरेंजेस जो हैं दस संतरे हमने रुपीज पाँच पर हमेशा हर एक के पाँच रुपए लेते हैं, तो टोटल कितने हो गए, जो दस संतरे हो गए, पाँच गुना दस, ये दस रुपए के आ गए, पाँच सॉरी पचास रुपए के आगे आगे बोला है and sold rupees ten per five. Sold की बात, सेलिंग की बात अगर करेंगे रुपीज टेन पर फाइव, मतलब एक जो है वो दस रुपए का बेचा, तो टोटल कितने हो गए उसके, सौ रुपए के हो गए, ये पचास हो गया, पचास दूसरे बेच दिए, सौ रुपए के हो गए। तो हमसे पूछा है कि then the profit percentage will be, अब प्रॉफिट परसेंटेज will be कितना होगा। अब कॉस्ट प्राइस उसका अगर हमारे पास फिफ्टी है, सेलिंग प्राइस उसका हमारे पास हंड्रेड है, तो हमारे पास सीधा ये आ जाता है कि प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज होता है S P minus C P divide by cost price multiply hundred. अगर करेंगे हम तो हंड्रेड में से फिफ्टी गए, fifty divide by fifty multiply hundred percent, fifty से फिफ्टी करेगा hundred percent. Option number A, option number A इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से तो इस क्वेश्चन को करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आज की जो वीडियो होगी आपको पसंद आई होगी, प्रैक्टिस वीडियो। और प्रैक्टिस वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हम ऐसी वीडियोस लेते आए, आएंगे, लेकर आएंगे, ठीक है जी। तो चलिए जी वीडियो को समाप्त करते हैं यहीं पर। मैं उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को पसंद आए हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं आपसे अगली प्रैक्टिस वीडियो के लिए, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। This is Gaurav Sharma signing off. जय हिंद, वंदे मातरम।